Convex lens के माध्यम से हम लोग जो इमेज फॉर्म कर रहे हैं, अभी जो ऑब्जेक्ट का पोजीशन है वो है डबल ऑफ फोकस के ऊपर, यानी 2f1 के ऊपर। तो यहाँ पर बिठाने के बाद convex lens से रिफ्रैक्टेड होने के बाद जो इमेज फॉर्म होगा वो स्क्रीन पे होगा। वो कहाँ पर तैयार होता है वो दिखाने के लिए मैं स्क्रीन को थोड़ा आगे पीछे करके परफेक्ट इमेज बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर जाने के बाद यहाँ से जाने के फिर से ब्लर हो गया। अभी मैं आगे पीछे करके देखिए ठीक इस पोजीशन पे आने के बाद एक एक लगभग एक क्लियर इमेज आ चुका है, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। यानी जब convex lens में हम लोग 2f1 में बिठाते हैं, आफ्टर रिफ्रैक्शन वो उल्टी तरफ से 2f2 के ऊपर होता है और देखिए स्क्रीन पे गिराया इसलिए वो रियल इमेज है। और ये देखिए ये इन्वर्टेड हो गया, उलट गए, देखिए ये उलट गए। और ये जो साइज है देखिए object size and image size same size है। तो ये है कैरेक्टरिस्टिक्स जब भी हम लोग 2f1 के ऊपर बिठाते हैं।